लेखक आलोक लाल और मानसलाल की पुस्तक on the trail of thugs and thieves का विमोचन अंग्रेजी लेखक गणेश सैली और स्टीवन आल्टर ने किया इसे मौके पर पुस्तक को लेकर खुली चर्चा भी हुई On the trail of thugs and thieves के विमोचन समहरों में पुस्तक के लेखक आलोक लाल ने कहा कि उन्हें पुलिस विभाग का लंबा अनुभव है और पुलिस ऐसा विभाग है जिसमें आप ऐसे लोगों से मिलते हैं जो दल्चस्प होते हैं या ऐसे होते हैं जिने आप कभी मिलना नहीं चाहते पुलिस के पास बहुत कहानिया होती है ये कहानियां दूसरों तक पहुँचे इसलिए ये पुस्तक लिखी है उन्होंने बताया कि उनकी पहली पुस्तक बारमबकी नार्कोस पर वैब सीरीज भी बन रही है इस मौके पर लेखक मानस लाल ने कहा कि इस पुस्तक में आठ कहानिया है जिसमें उत्तराखंड और उत्तर प्रदेश के गाउं से जुड़ी इन कहानियों में चोरियों की उपर लिखा है ये तो इस पुस्तक कराम है अन दे ट्रेल अफ थग्जिन की और ये किताब आठ कहानिया है इस किताब में जो कि यूपी और उत्तराखंड के इलाकों के बारे में गाउं के बारे में और कहानिया लगती तश्रूमें कि छोटी सी कहानी है किसी चोरी के बारे में लेकिन बाद में बड़ी चीज़ें बदा चलती हैं, इसे हुमन ट्राफिकिंग राकेट्स हैं, कुछ केसें में, पुछ केसें में आर्ट सेथ हैं, प्राइम मिनिस्टर की सिक्योरिटी से संबने डॉक्मेंट स्टीज हो गए हैं, ऐसा दिया है, तो बहुत हैं, और जो एक एक डीटेल है, उसको कवर कर लेगी हमने कोशिश करी हैं, पहले बाद पर यह कि इस किताब को लिखने के वज़े यह है, कि मेरे एक बहुत लंबा अनुभव है, पुलिस विभाग में काम करेंगे हैं, और पुलिस एक ऐसा विभाग है, जिसमें जिन प्रत मौकर में लेकर वो दूसरों तक पहुंचानी चाहिए, इसलिए यह किताब लिखी है, दूसरी बात है कि यह किताब इसका किंडल वर्शन भी है, और हमारी किताबों के साथ यह भी हुआ है, कि उनका एड़ेप्टेशन फिल्म्स में हो रहा है, तो किसी ने किसी तोल पर य पहुंच रही है, इस मौकर पर समहरों के मखती थी, लिखा कि स्टीवन आल्टर ने कहा कि, आलोक लाल और उनके पुत्र, मानस लाल ने जो यह पुस्तक लिखी है, उन्होंने दो बार पढ़ी, इसमें पुलिस से जोड़ी रोचक कहानिया है, इसमें सबसे अच्छी बात ह कि जो कहानी एक सिरे से शुरू होती है, वो दूसरे छोर पर समाप्त होती है, जिसे पाठक अंत तक पढ़ेगा. और पुलिस की कहानिया है, लगो की कहानिया है, चौर सिवाई की कहानिया हैं इसमें, मगर मुझे यह अच्छा लगा कि जितने वी कहानिया है वो एक भी रास्ते से शुरू होते हैं, अबर दूसरे रास्ते से वो फत्म होते हैं. Rabindranath Tagore University Bhopal, only private university and MP to be NIRF ranked for five consecutive years. जहां है 600 से ज्यादा कंपनी टायप्स for placements, अतल इंक्यूबेशन सेंटर फो नर्चरिंग स्टार्ट अप्स, इंडस्ट्री अकाडेमिया कोलाबरेशन for exposure of real industry world, 20 centers of excellence for research, साथी ग्लोबल फेस्टिवल, विश्वरंग में शामिल होने का अफसर देता है, रभिंदरनाथ टैगोर युनिवर्सिटी, अन्लॉकिंग पोटेंशिल, आप देख रहे हैं, डखल न्यूद,